हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है थोड़ी लंबाई में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो एक रेक्टेंगल की शेप बना रही है, जो शो करती है काफी एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है। और फिंगर्स के बीच में यहाँ पर काफी सारे गैप्स भी नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेटिंग में ही फिंगर्स की क्लियर गैप्स हैं जो व्यक्ति की इंडिपेंडेंट नेचर को शो करते हैं। इस तरह के गैप्स होना फिंगर्स में शो करते हैं कि व्यक्ति का स्वभाव जो है थोड़ा जिद्दी रहेगा और ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी जो फिंगर्स हैं गांठदार हैं, और यह जो गांठदार है वाले फिंगर वाले व्यक्ति होते हैं ये काफी ज्यादा स्पष्टवादी होते हैं और कोई भी बात जो किसी को कहनी होती है सीधे स्पष्ट शब्दों में कहने की इनकी एक आदत होती है। तो कुछ इस तरह की नेचर इनकी रहने वाली है। और उसके अलावा आप देख सकते हैं इनकी जो फिंगर्स की लेंथ है काफी अच्छी है। सूर्य और गुरु फिंगर, यह जो गुरु फिंगर है इसकी और सूर्य फिंगर की लेंथ बिल्कुल एक समान नजर आ रही है, जिससे क्लियर होता है कि इनके अंदर काफी अच्छी क्रिएटिव क्वालिटीज और काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहने वाली हैं। और शनि फिंगर को अगर देखा जाए तो शनि फिंगर में भी यहाँ पर कोई कमी नजर नहीं आ रही, बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर यहाँ पर इंडिकेट करती है कि काफी मेहनती यह अपनी लाइफ में रहने वाले हैं। आगे आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में और सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज को क्रॉस करती हुई नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट और हल्की सी टिल्टेशन के साथ मरकरी फिंगर यहाँ पर अच्छी लेंथ में होने की वजह से इन्हें काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स देगी और काफी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन इनका रहने वाला है। और फिंगर्स के ऊपर कुछ हल्की खड़ी रेखाएँ भी नजर आ रही हैं, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखाएँ जो बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन काफी सारी फिंगर्स के ऊपर, कई फैलेंजेस के ऊपर यह छोटी-छोटी रेखाएँ इनके दिखाई दे रही हैं जो शो करती हैं फ्रेंडली नेचर को। यहाँ पर इनकी नेचर काफी फ्रेंडली भी रहेगी और थोड़ी जिद्दी और अग्रेसिव नेचर भी रहेगी क्योंकि गैप्स यहाँ पर काफी ज्यादा हैं। तो इस तरह की नेचर इनकी फिंगर्स से हम जज कर पा रहे हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करते हैं और इस तरह से आगे बढ़ते हुए लाइंस को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर एक लाइन में ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी फिंगर लो सेट होती हुई नजर नहीं आ रही है, एक परफेक्ट आर्च बन रहा है जो इंडिकेट करता है कि सभी जो इनके माउंट्स हैं उनको अच्छी स्पेस मिल पा रही है। तो वन बाय वन सभी माउंट्स को चेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट का जो ट्राई रिडल है थोड़ा सा ऊपर की तरफ शिफ्टेड है, लेकिन यह माउंट जो है बिल्कुल अच्छी पोजीशन में नजर आ रहा है क्योंकि उभरा हुआ माउंट है। और अगर आप इस माउंट की शेप को देखें तो यहाँ पर एक परफेक्ट बृहस्पति माउंट बनता हुआ और अपवर्ड जाने वाली रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं जिन्हें हम लाइंस ऑफ प्रोग्रेस कहते हैं। इस तरह की लाइंस का होना यहाँ पर बहुत ही बेनिफिशियल है। प्रोग्रेस लाइन का मौजूद होना ऐसा ऐसी लाइन व्यक्ति को निरंतर प्रोग्रेस दिलवाती है लाइफ में। तो यहाँ पर किसी तरह की मुझे प्रोग्रेस की कमी नज़र नहीं आ रही और इस माउंट का उभरा हुआ होना और बृहस्पति फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, ये सभी चीज़ें इंडिकेट करती हैं कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्पिरिचुअल हो जाते हैं। जैसे जैसे लाइफ में आगे बढ़ती है, एज बढ़ती है, तो ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी इनका झुकाव होता है और उसके साथ साथ अच्छा मान सम्मान व्यक्ति को मिलता है समाज में अगर बृहस्पति माउंट अच्छा हो, और उसके साथ साथ फैमिली लाइफ भी काफ़ी अच्छी रहती है बृहस्पति की वजह से। चलिए आगे देखते हैं शनि माउंट को। तो शनि माउंट यहाँ पर बृहस्पति की भांति उभरा हुआ है, बहुत ज़्यादा दबा हुआ माउंट नहीं है, हार्ड वर्किंग नेचर इन्हें देगा। लेकिन शनि रेखा यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नजर नहीं आ रही क्योंकि शनि रेखा हमें कंफर्ट्स प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर अगर शनि रेखा को देखा जाए तो आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। कुछ इस एरिया से शनि रेखा चलती हुई और आगे चलकर कुछ वीक होती हुई, तो यहाँ पर बीच का जो समय है जो लगभग यहाँ 35 से लेकर 40 के बीच की एज रहेगी, उसमें इनकी लाइफ में स्ट्रगल काफ़ी ज़्यादा रहेगी क्योंकि इस एज में 35 से लेकर 40 की एज में शनि रेखा डिसअपियर्ड नज़र आ रही है। उसके बाद आगे फिर से यह रेखा कंटिन्यू होती हुई जो इन्हें दोबारा से बहुत ही कंफर्टेबल लाइफ दे सकती है। लेकिन जो यह एज रहेगी अराउंड 35 से लेकर 40 तक की, तो यह स्ट्रगल भरी इनकी एज रह सकती है। और आप देख सकते हैं इनकी जो शनि रेखा है बेशक बीच में कुछ समय के लिए डिसअपियर हो रही है, लेकिन यहाँ पर एक अच्छी मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन भी कर रही है। कुछ इस तरह का मनी ट्रायंगल यहाँ पर बनता हुआ जो लगभग तीनों तरफ से बंद होता हुआ नजर आ रहा है, जो यहाँ पर इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी पैसा इकट्ठा कर लेता है और काफी सारा पैसा स्टोर कर लेता है। उसी के साथ साथ तिल नजर आ रहा है यहाँ पर राहु एरिया के ऊपर। राहु एरिया के ऊपर तिल का होना फाइनेंसिस के लिए अच्छा माना जाता है। अदरवाइज राहु या केतु एरिया के ऊपर जो तिल है यह हेल्थ के लिहाज से ज़्यादा अच्छा नहीं होता, हेल्थ दिक्कतें हेल्थ से रिलेटेड रह सकती हैं और इसको एक तरह से Vipreet Rajyog भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति के पास पैसे की कमी नहीं होती, इनहेरिटेड वेल्थ मिलने के चांसेस रहते हैं, सडन गेन होने के चांसेस रहते हैं, जिनके भी सेंटर में, हथेली के बिल्कुल सेंटर में तिल का निशान हो, ऐसे व्यक्ति को अचानक प्रोग्रेस मिल सकती है। राहु जो है वो अनसर्टन है, सडन है, जो अचानक किसी किसी भी एज में व्यक्ति को अपने रिजल्ट्स दे सकते हैं। तो यहाँ पर इस तिल का होना इनके लिए भाग्यशाली है, फाइनेंसिस के लिए भाग्यशाली है, लेकिन हेल्थ के लिए और रिलेशनशिप्स के लिए यह तिल यहाँ पर ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता। आगे देख सकते हैं आप इनके सूर्य माउंट को, तो सूर्य माउंट यहाँ पर इनके हाथ में एवरेज ही नजर आ रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है, हल्का सा दबता हुआ सूर्य माउंट। और अगर सूर्य रेखा की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की छोटी-छोटी रेखाएं, खड़ी रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं, यो एक से ज़्यादा तरह की क्रिएटिविटीज होने की यहाँ पर पुष्टि करती हैं। लेकिन ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर एक से ज़्यादा सूर्य रेखाएं हों, चाहे छोटे साइज की क्यों ना हो, ऐसा व्यक्ति कंफ्यूज रहता है, खासतौर पर अपनी क्रिएटिविटी को चूज करने में, उसको चैनलाइज करने में थोड़ा सा कंफ्यूज पर्सनैलिटी रहती है। आगे बात करते हैं मरकरी की, तो आप देख सकते हैं मरकरी रेखा मौजूद है और मरकरी माउंट यहाँ पर ज़्यादा लो सेट नहीं है, जिस वजह से इनका बिजनेस एक्यूमेन अच्छा रहेगा। कुछ इस तरह की एक लंबी मरकरी लाइन है, बेशक थोड़ी सी ओवरलैपिंग इस लाइन में नजर आ रही है कुछ इस तरह से, लेकिन यह रेखा बिजनेस एक्यूमेन के लिए अच्छी है, बिजनेस जो स्किल्स हैं व्यक्ति की वो स्ट्रांग रहती हैं। लेकिन इस तरह से ओवरलैप होना इस लाइन का हेल्थ के लिहाज से ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि जब भी मरकरी लाइन टूटती है या ओवरलैप होती है तो स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने के चांसेस रहते हैं, खासतौर पर इंडाइजेशन जैसी प्रॉब्लम्स का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। आगे आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन को। हार्ट लाइन यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, शुरू में ही आप देख सकते हैं टेसल जैसी फॉर्मेशन बन रही है, कुछ इस तरह की फॉर्मेशन इनकी हार्ट लाइन की, जो एक फ्लर्ट टाइप की पर्सनैलिटी को भी इंडिकेट करती है। और हार्ट की लाइन यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होकर नहीं चल रही, हार्ट की लाइन में डबल हो रही है हार्ट की लाइन, जो एक वीकनेस है, कोई भी लाइन इस तरह से डबल हो तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाती, क्योंकि एनर्जी फ्लो जो होता है उस लाइन का वो डिवाइड हो जाता है दो लाइंस में। तो हेल्थ इश्यूज का यहाँ पर सामना इन्हें करना पड़ सकता है, प्रॉब्लम्स रह सकती हैं हार्ट की हेल्थ से रिलेटेड भी। और अगर हार्ट की लाइन को देखा जाए तो आगे चलकर एक विष्णु सिंबल क्रिएट कर रही है। इस तरह का विष्णु सिंबल जिनके भी हाथ पे बनता है, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफ़ी तरक्की करते हैं। लेकिन यह चिन्ह सिर्फ सिर्फ तभी व्यक्ति को बेनिफिट देता है जब ऐसा व्यक्ति फेयर मीन्स से यानी कि अच्छे तरीके से पैसा कमाए, कोई भी गलत वे यूज़ ना करे। तो इनसे भी यही मेरी सजेशन इनको रहेगी कि अनफेयर मीन्स कभी भी इस्तेमाल ना करें लाइफ में, अगर यह अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में पाना चाहते हैं। ओवरऑल हार्ट की हेल्थ से दिक्कतें इन्हें मिडिल एज के बाद आ सकती हैं, जो इन्हें अपनी हेल्थ मेंटेन कर कर जिन जिसको ये अवॉइड कर सकते हैं, प्रॉपर एक्सरसाइज वगैरह ये करते रहें तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फिर भी यहाँ पर थोड़ी वीकनेस मुझे हार्ट की लाइन से नज़र आ रही है। आगे आप देख सकते हैं इनकी माइंड लाइन को, एक स्ट्रेट माइंड लाइन है और बीच में यहाँ पर थोड़ी सी एक तरह से फॉर्मेशन जो आइलैंड की तरह हो रही है, यहाँ पर डबल होती हुई माइंड की लाइन जो थोड़ा तनाव इन्हें दे सकती हैं। राउंड 35 के आसपास की एज में यह रेखा थोड़ी सी यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती हैं, चाहे वो टेंशन जो है वो फाइनेंसिस की वजह से हो या किसी भी वजह से हो, वह कुछ दिक्कत इन्हें लाइफ में दे सकती है। ओवरऑल यहाँ पर इनकी जो लाइन है माइंड की काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है, जो एक अच्छी बात है। जो एक परफेक्ट साइज़ है उस साइज़ की माइंड की रेखा मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। मनी ट्रायंगल के बारे में बात कर चुके हैं हम और फेट लाइन और मरकरी लाइन के बारे में भी डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए लाइफ लाइन को देखते हैं। तो लाइफ लाइन में भी यहाँ पर एक छोटे साइज का आइलैंड बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जो बहुत अच्छा चिन्ह नहीं है। अराउंड 35 के आसपास की एज में यह थोड़ी हेल्थ इश्यूज यहाँ पर कंफर्म कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर 35 के आसपास की एज में यह आइलैंड बनना एनर्जी फ्लो को कम करता है और जो लाइफ एनर्जी है उसमें कुछ दिक्कतें रह सकती हैं, वीकनेसेस रह सकती है। अदरवाइज अगर देखा जाए तो यह लाइन इनकी काफ़ी लंबी है और यह लाइन लगभग 75 से 80 तक की इनकी एज को शो करती है। कुछ इस तरह की लंबी रेखा और जिसमें से बाहर की तरफ चलने वाली ब्रांचेस निकल रही हैं जो विदेश यात्रा को शो करती हैं, फॉरेन ट्रैवल्स रह सकते हैं, लॉन्ग स्टे विदेश में हो सकती है इनकी और राउंड 80 के आसपास की एज को यह एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी इन्हें अपनी हेल्थ को काफ़ी मेंटेन करके रखना पड़ेगा। और अगर इनके शुक्र माउंट को देखा जाए तो शुक्र एरिया यहाँ पर काफ़ी उभरा हुआ है और बिल्कुल क्लियर है, यहाँ पर कोई नेगेटिव चिन्ह मुझे शुक्र एरिया के ऊपर नजर नहीं आ रहा, जो एक बहुत ही पॉजिटिव थिंग है इनके लिए। इस तरह का शुक्र माउंट व्यक्ति को लग्जरी चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट करता है, कामुकता थोड़ी अधिक रहती है और उभरा हुआ शुक्र माउंट अच्छी फैमिली लाइफ भी देता है। और यहाँ पर इनके जो ज़्यादा खर्चे हैं वो भी लग्जरी चीज़ों पर, ब्रांडेड चीज़ों के ऊपर हो सकते हैं, क्योंकि इस तरह की नेचर रहती है व्यक्ति की जिनका शुक्र माउंट उभरा हुआ हो। और चंद्र की बात की जाए तो चंद्र एरिया यहाँ पर स्ट्रांग नजर आ रहा है।
कोई भी नेगेटिव चिन्ह चंद्र एरिया के ऊपर नहीं है, हल्का सा चंद्र एरिया अंदर की तरफ दबता हुआ जो कि नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा इसका कोई नेगेटिव प्रभाव नहीं रहता, लेकिन चंद्र एरिया का उभरा हुआ होना एक माइंड की स्टेबिलिटी भी व्यक्ति को प्रोवाइड करता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।